हेलो बच्चों, मैं मीनाक्षी शर्मा resonance PCCP से। आज हम लोग जो हमारी पाठ्य पुस्तक है रिमझिम कक्षा 5 की हिंदी की, उसका जो चैप्टर नंबर 3 है खिलौने वाला, उसको पढ़ेंगे। तो ये जो हमारा चैप्टर है खिलौने वाला, इसकी जो लेखिका है वो है सुभद्रा कुमारी चौहान। यहाँ लेखिका ने एक खिलौने वाला जो बहुत सारे खिलौने लेकर के आता है उसी के बारे में यहाँ पर बताया गया है। और आप लोगों को जैसा कि पता होगा, ये जो चैप्टर है ये कविता के रूप में, पोएम के रूप में। हिंदी जो हमारा विषय है, हिंदी में हम लोग लिटरेचर पार्ट जो पढ़ते हैं, दो पार्ट में हम लोग हिंदी पढ़ते हैं, ग्रामर और लिटरेचर। लिटरेचर यानी जो साहित्य होता है, उस साहित्य को हम दो भागों में पढ़ते हैं। एक तो होता है हमारा गद्य और दूसरा होता है हमारा पद्य। गद्य में हम जो कहानी होती है, स्टोरी या कोई लेख होता है, उसको हम पढ़ते हैं। लेकिन जो हमारा पद्य है उसमें हम कविता और जो कोई गीत है उसको यहाँ पर हम पढ़े, पद्य में हम उसके अंतर्गत पढ़ते हैं। तो आज जो हमारा ये जो पाठ है खिलौने वाला, ये भी हमारे पद्य की ही रचना है और लेखिका है सुभद्रा कुमारी चौहान। तो अब देखते हैं लेखिका ने इस कविता के माध्यम से क्या बताना चाहा है। चैप्टर का नाम है खिलौने वाला, यानी जो खिलौनों को बेचता है, गली गली जाकर के, घर घर जाकर के जो बहुत सारे खिलौने लेकर के बेचता है, उसी के बारे में यहाँ बताया गया है। खिलौने वाला यानी जो खिलौने वाला है, खिलौने बेच रहा है, तो उससे सबसे ज्यादा उत्साहित कौन रहते हैं खिलौने खरीदने के लिए? खिलौने खरीदने के लिए बच्चे बहुत उत्साहित रहते हैं। जैसे ही हमारी गली में या हमारे घर के बाहर कोई खिलौने वाला आता है तो आपने देखा होगा सबसे ज्यादा भीड़ जो मिलेगी आपको घरों के बाहर या उस खिलौने वाले के पास बच्चों की मिलेगी। अब वो बच्चे चाहे लड़का हो चाहे लड़की हो, सब अपने अपने पसंद के खिलौने लेना पसंद करते हैं। तो यहाँ पर भी एक खिलौने वाला आया है और बच्चा जो है वो अपनी माँ को बता रहा है इसके बारे में। तो देखो कविता, वह देखो माँ आज खिलौने वाला फिर से आया है, कई तरह के सुंदर सुंदर नए खिलौने लाया है। यहाँ पर बच्चा अपनी माँ से कहता है कि देखो माँ, आज वो खिलौने वाला जो है फिर से आ गया, यानी वो वहां आता रहता है तो आज फिर से वो आया है और उसके पास जो है बहुत सुंदर सुंदर खिलौने हैं। हरा हरा तोता पिंजड़े में, गेंद एक पैसे वाली, छोटी सी है मोटर गाड़ी, सर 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 चलने वाली। आप लोगों ने जैसे देखा होगा खिलौनों के बारे में, यहाँ पे सबसे पहला खिलौना, वो कौन कौन से खिलौने लेकर के आया। पहले तो माँ से कहा कि माँ देखो खिलौने वाला फिर से आ गया और बहुत सारे खिलौने लेकर के आया। अब वो आगे कहता है कि देखो, माँ को बताता है कि वो कौन कौन से खिलौने लेकर के आए। तो सबसे पहले वो कहता है हरे रंग का एक तोता है जो कि हरे रंग का एक तोता है जो कि किसमें बंद है, पिंजरे के अंदर बंद है। यानी कि वो पिंजरे के अंदर बंद है, जैसे ही आप बटन दबाओगे पिंजरे में से आवाज आने लगेगी, गुड मॉर्निंग या गुड इवनिंग, इस तरीके से वो तोता बोलता है। खिलौना है तो बोलेगा ही। तो एक तोता है, वो पिंजरे में बंद है, हरे रंग का है। दूसरा कहा, गेंद एक पैसे वाली, और एक सुंदर सी गेंद है जिसका मूल्य केवल एक पैसा है, यानी बहुत सस्ती सी गेंद भी उसके पास है। फिर तीसरा खिलौना वो बताता है बच्चा, छोटी सी मोटर गाड़ी है सर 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 चलने वाली। फिर कहता है, आप लोगों ने देखा होगा खिलौने वाले के पास जो है रिमोट वाली कार होती है या फिर बैटरी से चलने वाली कार होती है, तो वो उस गाड़ी के बारे में कह रहा है कि एक छोटी सी बहुत तेज गति से चलने वाली गाड़ी भी उसके पास है। सीटी भी है कई तरह की, कई तरह के सुंदर खेल, चाबी भर देने से भगभग करती चलने वाली रेल। अब यहाँ पे वो क्या कह रहा है बच्चा, बच्चा कह रहा है कि माँ उसके पास सीटी जो है वो भी है, और सीटी भी कैसी है, कई तरह की है, एक ही तरह की नहीं है, अलग अलग रंगों की है, अलग अलग प्रकार की है, यानी कुछ गोल है, कुछ लंबी है और कलरफुल है। तो सीटी भी उसके पास कई तरह की है जो बहुत तेज बजती है, कुछ गाने जैसी बजती है। फिर कह रहा है कि और बहुत से सुंदर सुंदर खेल उसके पास है खिलौने वाले के पास। एक उसके पास रेल है, तो उस रेल की भी विशेषताएं बच्चा बता रहा है कि आपने देखा होगा कई खिलौने ऐसे होते हैं जिसमें साइड में चाबी भरने की जगह के लिए चाबी लगाई जाती है, उसको तेज गति से आप अगर भरोगे तो वो जो है फिर छोड़ दोगे तो वो चलने लगेगी। तो यहाँ पर बच्चा उसी के बारे में बताते हुए कह रहा है कि उस खिलौने वाले के पास एक ऐसी रेल है जिसमें चाबी है और उसकी चाबी भरते ही वो बहुत तेज गति से भग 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 करके चलती है। तो यहाँ पर पहले बच्चे ने तोते के बारे में बताया कि एक हरे रंग का तोता है जो कि पिंजड़े में बंद है। फिर कहा उसने कि उसके पास जो है एक पैसे वाली गेंद भी है और एक मोटर गाड़ी भी है जो तेज गति से चलती है। फिर कहा कि उसके पास कई तरह की सीटी भी है, अलग अलग रंगों की, अलग अलग तरह की आकृति की सीटी है, और एक रेल है जो कि चाबी भरने से बहुत तेज गति से चलती है। फिर उसके बाद क्या कहता है, देखो आगे बच्चा आगे कहता है, गुड़िया भी है बहुत भली सी, पहने कानों में बाली, छोटा सा टी सेट है, छोटे छोटे हैं लोटा थाली। फिर आगे बच्चा कहता है अपनी माँ से कि जो उसके पास गुड़िया है खिलौने वाले के पास, वो गुड़िया कैसी है, भली सी है, भली सी है नहीं, बहुत अच्छी सी, बहुत प्यारी सी है, उसके पास एक गुड़िया है और उस गुड़िया ने कानों में बाली पहन रखी है, यानी वो बाली उसकी सुंदरता को और बढ़ा रही है, वो खिलौना और ज्यादा सुंदर लग रहा है। फिर गुड़िया के बाद कवि कहता है, कवित्री कहती है यहाँ पे कि उसके पास एक छोटा सा टी सेट भी है। जैसा कि आप लोगों ने देखा होगा, बच्चे कई बार जो है अपने घर में सारे जो बर्तन होते हैं, चाहे चाय बनाने के बर्तन हो, पूरे सेट हो, वो सब देखते हैं, तो वैसा ही अपने खिलौनों के रूप में भी लेना पसंद करते हैं। तो यहाँ पर उस बच्चे ने देखा कि उसके पास एक टी सेट भी है। टी सेट यानी जिसमें छोटे छोटे कप हैं, प्याली है, केतली है, तो वो भी उसके पास है। तो उसके बारे में भी कह रहा है कि माँ उसके पास एक टी सेट भी है छोटा छोटा सा, और एक छोटे छोटे लोटा और थाली, थाली तो प्लेट जिसको हम कहते हैं, लोटा जिसमें पूजा का पानी भरा जाता है, वो भी उसके पास एक छोटा सा वो भी है। छोटे छोटे धनुष बाण है, है छोटी छोटी तलवार, नए खिलौने ले लो भैया, जोर जोर वह रहा पुकार। क्या कह रहा है बच्चा? बच्चा कहता है कि उसके पास छोटे छोटे से धनुष बाण भी हैं, है ना। जो श्री राम जो है, आपने देखा होगा श्री राम और लक्ष्मण जी को कि अपने कंधे पर वो जो है धनुष और तलवार, जो सॉरी धनुष और बाण वो जो रखते हैं अपने कंधे पर, तो वो छोटे वाले खिलौनों के रूप में भी उसके पास हैं। और छोटी सी तलवार भी है, धनुष बाण भी है छोटे छोटे, और तलवार भी है जो यानी लड़ाई के काम है, वो खिलौने भी उसके पास हैं। और वो सबको क्या कर रहा है, वो सभी को जोर जोर से पुकार रहा है और सभी को बुला रहा है कि बच्चों आ जाओ और ये खिलौने ले लो। तो जब उसकी आवाज सबके कानों में पहुंचती है तो सभी बच्चे दौड़ दौड़ करके आते हैं। आगे देखो बच्चा क्या कह रहा है यहाँ पे, मुन्नू ने गुड़िया ले ली है, मोहन ने मोटर गाड़ी, मचल मचल सरला कहती है माँ से लेने को साड़ी। अब यहाँ पर जब खिलौने वाले ने सभी बच्चों को पुकारा है, आवाज लगाई है, तब क्या होता है, सबसे पहले मुन्नू जो है, बच्चे भी आ गए, तो बच्चे आए तो सबसे पहले मुन्नू के बारे में बता रहे हैं कि मुन्नू ने तो क्या ले ली है, जिसने कानों में बाली पहन रखी थी वो गुड़िया मुन्नू ने खरीद ली है। और मोहन ने क्या ली है, मोहन ने जो सरसर चलने वाली जो मोटर गाड़ी है वो ले ली है। और जो सरला है, ये भी छोटी सी बच्ची है, उस सरला ने क्या किया है, सरला अपनी माँ से क्या कह रही है, सरला अपनी माँ से कहती है कि माँ आप भी क्या करो, अपने लिए साड़ी ले लो। मचल मचल यानी बहुत एक्साइटेड होकर के, बहुत उत्साहित होकर के वो अपनी माँ से कहती है कि माँ आप क्या करो, साड़ी ले लो। जब वो अपनी माँ से साड़ी लेने के लिए कहती है तो बच्चा फिर क्या कहता है अपनी माँ से, कभी खिलौने वाला भी माँ क्या साड़ी ले आता है, कि माँ क्या खिलौने वाला क्या कभी साड़ी लेकर के आता है, साड़ी तो वह कपड़े वाला कभी कभी दे जाता है। कि भाई खिलौने वाले के पास तो खिलौने हैं, उसके पास साड़ी कैसे हो सकती है, साड़ी तो कपड़े वाले के पास होगी। लेकिन अब सरला ने मांगी है, वो बच्ची है, उसको नहीं पता कि खिलौने वाला जो है वो साड़ी भी बेचता है या वो कपड़े वाला ही कपड़े बेचता है, खिलौने वाला जो है उसको नहीं बेचता है, तो उसको ये पता नहीं है। तो बच्चा जो है वो कहता है कि भाई सरला को पता ही नहीं है, और वो अपनी माँ से साड़ी लेने के लिए कह देती है। साड़ी तो जो है कपड़े वाला ही दे करके जाता है। तो फिर आगे वो कहते हैं, अम्मा तुमने तो लाकर के मुझे दे दिए पैसे चार, कौन खिलौना लेता हूं मैं, तुम भी मन में करो विचार। अब जो है जब बच्चा उस खिलौने वाले के बारे में सारी बात बताता है कि देखो वो आ गया है, इतने सारे खिलौने लाया है, मोनू ने ये लिया, मोहन ने ये ले लिया, और सरला अपनी माँ से कह रही, तो मतलब वो ये कहना चाह रहा है कि माँ मुझे भी खिलौना लेना है। तो इतने में माँ समझ जाती है अपने आप, उसने कहा नहीं है लेकिन माँ अपने आप समझ जाती है, और माँ उसको लेकर के आकर के 4 पैसे बच्चे को दे देती है। तो अब जब उसको पैसे मिल जाते हैं तो बच्चा जो अपनी माँ से कहता है कि माँ बताओ मैं कौन सा खिलौना लूंगा, आप सोच करके मुझे बताओ कि आपने पैसे दे दिए तो उस पैसे के बदले मैं कौन सा खिलौना लूंगा उससे, खिलौने वाले से। तुम भी मन में करो विचार, कह दिया कि विचार करके मुझे बताओ। फिर आगे, तुम सोचोगी मैं ले लूंगा तोता बिल्ली मोटर रेल, पर माँ यह मैं कभी न लूंगा, ये तो है बच्चों के खेल। बच्चा अपनी माँ से क्या कहता है कि माँ आप सोचोगे कि भाई मैं वो पिंजड़े में जो तोता है वो ले लूंगा, या जो म्याऊं म्याऊं करने वाली बिल्ली है उसको ले लूंगा, या तेज गति से चलने वाली मोटर, या फिर भग भग करने वाली रेल लूंगा, लेकिन आप ऐसा गलत सोच रही हैं, मैं इनमें से कुछ भी नहीं लूंगा। अब क्यों नहीं लेगा, तो आगे बच्चा क्या कहता है, देखो ये तो है बच्चों के खेल, कि ये जो चीजें हैं ये सब तो बच्चों के खेलने की चीजें हैं। अब बच्चा अपने आप को क्या मान रहा है कि बच्चा अपने आप को बड़ा मान रहा है, तो ये तो सब बच्चों के खेलने की चीजें हैं कि मैं ये बिल्कुल भी नहीं लूंगा। आगे कहता है मैं तलवार खरीदूंगा माँ, या मैं लूंगा तीर कमान, जंगल में जा किसी ताड़का को मारूंगा राम समान। अब बच्चे की मन की भावनाएं देखिए, बच्चा अपनी माँ से क्या कहता है कि आपने जो मुझे 4 पैसे दिए हैं उससे या तो मैं क्या खरीदूंगा, या तो मैं उससे तलवार खरीदूंगा, या फिर मैं उससे लूंगा तीर कमान, यानी जो तीर बाण धनुष बाण जो है वो लूंगा, यानी ये मेरे शस्त्र जो है जो लड़ाई के लिए जो चाहिए वो मैं इनको खरीदूंगा इन पैसों से। अब वो क्यों खरीदूंगा उसका भी कारण बताता है बच्चा। बच्चा कहता है कि जंगल में जा, जब मैं ये तलवार लूंगा और तलवार के साथ जो तीर कमान लूंगा उससे मैं क्या करूंगा, जंगल में जाकर के किसी ताड़का को मारूंगा। ताड़का यहाँ एक राक्षसनी है, ठीक है। उस राक्षसनी के बारे में बताते हुए यहाँ पे कह रहे हैं कि भाई उस जैसे श्री राम, रामायण में आप लोगों ने सुना होगा श्री राम के बारे में, आप लोग सभी जानते होंगे, भगवान श्री राम की बात यहाँ पर कही गई है, बच्चे को भी पता है और बच्चा कह रहा है कि मैं मर्यादा पुरुषोत्तम श्री राम की तरह ही किसी राक्षसनी, ताड़का के समान जो राक्षसनी है उसको मारूंगा। आप लोगों को पता होगा कि जो रामायण है, रामायण में जो श्री राम है जब वो बहुत छोटे थे तो उनके जो पिता हैं, उनके पिता के पास जो है जो विश्वामित्र, ऋषि विश्वामित्र जाते हैं और जब वो जंगल में, वन में जाकर के अपनी तपस्या कर रहे होते हैं तो ये जो राक्षस होते हैं वो इन तपस्वियों को बहुत परेशान करते हैं, उनको शांतिपूर्वक जो है अपनी तपस्या नहीं करने देते हैं, उनकी तपस्या को भंग करते हैं। तो उसी संदर्भ में वो सब जब परेशान हो जाते हैं तो जो वो हैं वो जाते हैं श्री राम के पिताजी के पास जाते हैं और वहां जाकर के अपनी जो व्यथा है, अपने मन का जो दुख है वो उनको जाकर के राजा को सुनाते हैं। जब राजा दशरथ जो हैं उनके विश्वामित्र की पूरी बात सुनते हैं तब वो अपने बच्चे जो मतलब अपने जो छोटे बच्चे श्री राम और लक्ष्मण जो हैं उनको कहते हैं कि आप जो है राजा ये विश्वामित्र, ऋषि विश्वामित्र के साथ जाइए और वहां जाकर के देखिए कि भाई कौन है ऐसा जो इनको परेशान कर रहा है, तपस्या इनकी भंग कर रहा है। तब जो है श्री राम और लक्ष्मण जो हैं ऋषि विश्वामित्र के साथ जंगल में जाते हैं और वहां जाकर के वो इस ताड़का नामक राक्षसनी का वध करते हैं और ऋषि विश्वामित्र को जो है उनकी जो परेशानी है उनका हल करते हैं। तो यहाँ पर ये सारी बात इस बच्चे को भी पता है, इसीलिए वो कहता है कि मैं भी श्री राम की तरह बनूंगा और जो भी किसी तपस्वी को परेशान करेगा उसको मैं वध कर दूंगा, जैसे श्री राम ने ताड़का का किया था। आगे देखो क्या कहते हैं, तपसी यज्ञ करेंगे, असुरों को मैं मार भगाऊंगा, यूं ही कुछ दिन करते करते रामचंद्र बन जाऊंगा। आगे क्या कहा कि भाई ताड़का को तो मार दिया, उसके कि तपस्वी क्या करेंगे, तपस्वी तो ऋषि मुनि जो है वो अपना यज्ञ शांतिपूर्वक करेंगे, यानी उनको कोई दिक्कत ना हो, मैं ऐसा काम, उनकी सुरक्षा का काम करूंगा। और असुर, असुर यानी भी क्या होते हैं, राक्षस, जो बुरा काम करते हैं हम उनको क्या कहते हैं, राक्षस। और मैं राक्षसों को वहां से मार करके भगा दूंगा। यूं ही कुछ दिन करते करते रामचंद्र बन जाऊंगा। रामचंद्र बनने से मतलब है मैं सारे अच्छे काम करूंगा। श्री रामचंद्र ने भी बहुत अच्छे, सभी अच्छे कार्य किए हैं, इसीलिए आज हम लोग उनको सभी जानते हैं। तो वो कह रहा है कि मैं भी श्री रामचंद्र की तरह ही अच्छे कार्य करके उनके जैसे बन जाऊंगा। यहीं रहूंगा कौशल्या में, तुमको यहीं बनाऊंगा, तुम कह दोगी वन जाने को, हंसते हंसते जाऊंगा। और यहाँ पर बच्चा देखो, इतना छोटा बच्चा कितनी बड़ी बात कह रहा है कि जब वो खुद श्री राम बनेगा तो उसकी माँ क्या हो जाएंगी, माँ कौशल्या बन जाएंगी। कि मैं यहीं रहूंगा और आपको क्या, मैं श्री राम बन करके आपको कौशल्या बना दूंगा, क्योंकि श्री राम की माँ का नाम क्या था, कौशल्या। तो जब वो श्री राम बनेगा तो माँ अपने आप कौशल्या बन जाएंगी। फिर तुम कह दोगी वन जाने को हंसते हंसते जाऊंगा, और अगर आप मुझे, जैसे श्री राम को वन जाने के लिए कहा गया और वो हंसते हंसते वन में चले गए, तो इसीलिए यहाँ पर भी बच्चा कहता है कि अगर आप मुझे वन जाने के लिए कह दोगी, राक्षसनियों का वध करने के लिए, असुरों का वध करने के लिए मुझे भेजोगी, तो मैं बहुत हंसते हंसते हुए ये काम करूंगा। ऐसा नहीं है कि मैं डर जाऊंगा या मैं जो है परेशान होऊंगा, मैं मना करूंगा जंगल में जाने के लिए, तो ऐसा नहीं है, मैं ये काम भी बहुत हंसते हंसते करूंगा। पर माँ, बिना तुम्हारे वन में मैं कैसे रह पाऊंगा, दिन भर घूमूंगा जंगल में, लौट कहाँ पर आऊंगा। क्या कहता है बच्चा, इतनी सारी बातें तो उसने कर ली, लेकिन जब वो अपने आप को इस चीज के बारे में मन में सोचता है तो कहता है कि मैं आपके बिना कैसे रहूंगा। भाई मैं जंगल में जाऊंगा, आप तो वहां जंगल में नहीं रहोगी, आप यहाँ रहोगी, तो मैं आपके बिना कैसे रहूंगा, मैं तो बच्चा हूँ भी। दिन भर जब मैं जंगल में घूमूंगा तो फिर मैं लौट करके कहाँ पर जाऊँ, भाई इसके लिए घर तो होना चाहिए। जब मैं जंगल में चल जाऊंगा वहां कोई घर होगा ही नहीं, तो मैं जब दिन भर जंगल में घूमूंगा तो लौट करके वापस कहाँ आऊंगा। और फिर आगे कहा, किससे लूंगा पैसे, रूठूंगा तो कौन मना लेगा, कौन प्यार से बिठा गोद में मन चाही चीजें देगा। आगे बच्चा कहता है, वही बाल सुलभ जो सोच है ना, उसके बारे में बाद में वो समझ जाता है कि मैं तो छोटा बच्चा हूँ, अभी तो मैं ये सब काम नहीं कर सकता, कि अगर मैं जंगल में जाऊंगा और जंगल में मैं अकेला कैसे रहूंगा, और जब दिन भर जंगल में घूम लूंगा तो शाम को घर ही नहीं रहेगा, तो कहाँ पे जाऊंगा, और मैं वहां पे पैसे किससे लूंगा, जंगल में कोई और तो है नहीं, तो मैं पैसे किससे लूंगा। और मैं अगर रूठ जाऊंगा, अगर मैं गुस्सा हो जाऊंगा, तो फिर मुझे वहां पर जंगल में कौन मनाएगा, और जंगल में मुझे कौन जो है अपने प्यार से अपनी गोद में बिठा करके कौन मुझे जो है अपनी मनपसंद चीजें देगा। यानी आपके सिवा मेरा कोई नहीं है, और आप ही मुझे क्या करती हैं, गोद में बिठाती हैं, मनाती हैं, अपने मन की चीजें देती हैं। तो अगर आप ही नहीं रहेंगी वहां जंगल में मेरे साथ, तो मैं जंगल में जा करके क्या करूंगा। तो ये हमारी कविता थी, और इसकी जो लेखिका हैं वो है हमारी सुभद्रा कुमारी चौहान। तो यहाँ पर जैसा कि आप लोगों ने देखा, एक बच्चा जो है उसमें बच्चों को कौन कौन से खिलौने पसंद हैं उसके बारे में बताया, खिलौने कितने तरह के हैं, बच्चे उनको देख करके कितने उत्साहित होते हैं।
वो सारी चीज़ें यहाँ पर बताया। और एक बच्चे के मन की जो भावनाएं हैं कि वो श्री राम की तरह बनना चाहता है, यानी इतने खेलने के खिलौने को छोड़ करके उसकी सोच कितनी अच्छी है कि वो क्या खरीदना चाहता है, वो तलवार और तीर कमान खरीदना चाहता है और वो जो है श्री राम की तरह बन करके राक्षसों का वध करना चाहता है, यानी बुराई का अंत करना चाहता है और अच्छाई के प्रति अपने आप को बढ़ाना चाहता है। और अब बच्चा है तो अपने माँ के प्रति जो उसका प्रेम है कि भाई माँ ही जो है बच्चे को कितना लाड करती है, वो सारी चीज़ें यहाँ पर कवित्री ने बताई है। तो आशा करती हूँ आप लोगों को ये चैप्टर समझ में आया होगा। बहुत बहुत धन्यवाद।